नमस्कार आप देख रहे हैं BPA News आज की ताज़े खबर मैं राकेश कुमार क्रियेटिव डारेक्टर BPA News हरियाना दिव्यांगों के लिए जल्द जारी किया जाएगा टॉल फिरी नंबर राज्य आयूक्त नुहू 11 अप्रेल राज्य आयूक्त दिव्यांग जन हरियान राजकुमार मककड ने आज जिला रेड क्रोस समीती द्वारा आयूजित पर्थम दिव्यांग जन जागुर्पता केम का बतोर मुख्या थिती सुबारम किया उन्होंने कहा कि दिव्यांग जन हमारे समाज का आभीन अंग है जिने समाज की मुख्यधाराओं में सामिल करना चाहिए इसके लिए सरकार हर प्रकार से प्रयासरत है जिसमें जन सहयोग अपेक्सित है उन्होंने कहा कि दिव्यांग जनों के लिए नौकरी में 4% आरेक्ष उनको सफल बनाने में उनका साथ देना चाहिए ताक्किवे समाज में आत्म रिवर बन सकेए दिव्यांगों के विशे साधिकार प्राप्त है जिनकी उन्हें जानकारी होनी चाहिए सरकार ने दिव्यांगों के लिए अनेक कल्यांग का योजनाय चला रखी है जिनका उन्हें पूर्ण लाव उठाना चाहिए इन यूजनाओं का लाव उठाकर दिव्यांग जन बहत्रिन भविश्या बना सकते हैं राज्य आयुक तराजकुमर मकड ने कहा कि मनुस्य कर सबसे बड़ा धर्म अच्छे कर्म करना है इसलिए मनुस्य को जीवन में अपने कर्तवयों का पालन पूरी मानदारी से करना चाहिए उन्हें दिव्यांग जनों के सहायता के लिए हर समय आगे आना चाहिए ताकि दिव्यांगों को भी समाज की मुख्यधारा में जोड़ा जा सके उन्होंने कहा कि दिव्यांग जन प्रतिवासाली होते हैं जिसे तलासने के लिए प्रयास करने चाहिए इसके लिए सरकार हर संभव मदद दे रही है दिव्यांगों के लिए पैंसन यूजना भी है इसका पूरा लाव उन्हें मिलना चाहिए उन्होंने कहा कि जिला के विविद सेवाई प्रादीकरण के तहट भी दिव्यांग जनों के कल्यानरत प्रयास किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि समाज को दिव्यांगों के लिए समर्पित भाव से प्रयास करने चाहिए दिव्यांग जुनों को उनके अधिकारों के साथ दीजाने वाली सभी सुईधाएं की जानकर देनी चाहिए राज्या आयुक्त ने कहा कि सरकार द्वारत दिव्यांग जुनों को मुफ्त में कृत्रिम अंगमुहया कराए जाए जा रहे हैं भारत सरकार द्वारभी 2006 में दिव्यांग अधिकार अधिनियम पास किया गया जिसमें दिव्यांगों को अनेक अधिकार दिये गए हैं जिसमें रोजगार का भी अधिकार दिये गया है उन्होंने बताए कि दिव्यांगों को अपना रोजगार स्तापित करने के केंप में 440 दिव्यांग जन द्वारा रेजिस्ट्रेशन करवाय गया जिन में से 320 मोटर राइट ट्राइसाइकल 50 दिव्यांग योग रोजगार हेतु 30 दिव्यांग जन प्रमानपत्र से संब्दित समस्याओं को यह था सिक्र निवारण के लिए संब्दित अधिकार्यों को दिये इस आउसर पर उप सिविल सर्जेंट डाक्टर राकेश चावला डाक्टर एके यादव जिला समाज का लियान अधिकारी सफ्राज भाजपा जिला अध्यक्स नजेंदर पटेल नगरपालिगाग चेहर परसन मनीत अगर्ग रक्तदान कमेटी के सदस्य दिनेश नाग अपल ग्यान चंद आरे मास्टर अश्रफ उसेन सहीत अन्य गणवानने लोग मवजूद रहे को रोना से बचाव के लिए स्वास्त जीवन सेली एवं अईर्वेद को अपनाई ध्रेंदर खटकडा सफल टीका करन अभियान की रोक्ताम कर समाधान नुहु दस अप्रेल तथर रोग प्रती रुदक्षमता बढ़ाएं जागरुप बने सुरक्षित रहें क्रोना स्ट्रेंड में हमारे घर की सान भुजरुगों का विशेश ध्यान रखें क्रोना का टीथरी मंतर से करेंगे सामना देश में बनी दोनों क्रोना वैक्सिन पूरी तरह सुरक्षित एवं प्रभावी हैं कोरोना टीका को लेकर किसी के वहकाव में ना आएं उपायुक्त ने कहा कि टीका लगवाने के लिए मोके पर ही पंजीकरण की स्विधा उपलब्ध है इसके अलावट टीका लगवाने हैं तो वेबसाइट www.covin.go.in पर भी पंजीकरण करवा सकते हैं इस महामारी के लक्षन नजर आने पर तुरंट जाच अवर्शे कराएं टीका करण जागरुकता के लिए 200 घरों का एक आसा एवं एक आंगरमड़े कारे करता लगाई गई हैं पूर निर्धारित रोग से ग्रस्त 45 वर्स आयू के वेक्ति एवं 60 वर्स से अधिक आयू के व बढ़ाएं भोजन में हल्दी जीरा धनिया एवं लस्टन का उपयोग करें प्रति दिन गिलो का भी सेवन करें तुलसी दालचिनी काले मिर्च सूंथी मुनक्खा आदी से बना काड़ा पिएं हल्दी यूक्त गरम दूद का सेवन करें तिल नार्यल का तेल या घी नाक में दोनों छिद्रों में लगाएं योगासन प्रणायम का ध्यान करें केवल जरूरी होने पर ही घरों से बाहर निकलें तथा भीड़भाड वाले स्थानों पर जाने से परेज करें उन्होंने कहा है कि बुज़ुर्ग हमारे घर की सान करोना स्ट्रेंड में बुज़ुर्गो जैसे चस्मा रिमोट आदी को क्लीनर से बार बार साब करें उन्होंने कहा कि कोरोना का 3 टीम मत्र अर्थार टैस्टिंग ट्रैकिंग एंड ट्रीटमेंट से सामना करेंगे मास्क नै पहनने वालों के विरुद्द सरकार द्वारा शक्त कारवाई की जाएगी उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा निर्णने लिया गया है कि कोरोना से बचाव के लिए परतेक सोमवार वा मंगलवार को मेगा टीका करन अभियान के तहट टीका करन किया जाएगा देश में बनी दोनों दमाए कोविशिल्ड एवम को वैक्सिन पूरी तरह सुरक्सित एवम परभावी हैं अब कोरोना टीका करन के लिए पहले पंजी करन करोप करवाना अनिवारिय नहीं है सभी नागरिक टीका लगवाने का संकल्प लें क्यूंकि टीका ही करोणा को हराने का विकल्प है कोविड के दोनों टीके पूरी तरह सुरक्सित एवम परभावी हैं जिनके लगवाने से रोग परती रोधक शमता बढ़ती है टीके को लगवाने किसी के बहकावे मना अनिवारिय नहीं है